नमस्कार, मैं हूं kamal shrimali, आपका स्वागत अभिनंदन हमारे इस प्रोग्राम खेल ग्रहों का में। हम बात कर रहे हैं राशिफल September- 2019 माह की। धनु राशि में इस समय शनि की साढ़े साती का सेकंड फेज चल रहा है, अर्थात शनि की साढ़े साती का मध्य फेज चल रहा है। बृहस्पति राशि से ट्वेल्थ हाउस में है, राहु राशि से सेवन्थ हाउस में है। ऐसी स्थिति में जो राशिफल है वो राशिफल को मैं बहुत ज़्यादा शुभ नहीं बोल पाऊंगा। आप लोगों के कुछ कमेंट आ रहे हैं, उसमें आप स्पेशली ये लिखते हैं कि धनु राशि से दुश्मनी है क्या? तो मेरे को धनु राशि से या किसी भी राशि से कोई दुश्मनी नहीं है। जो संकेत हैं वो आपको बतलाने का प्रयास कर रहा हूं, उसमें नाराज होने की कोई ज़रूरत नहीं है और ना ही कोई व्यक्ति निर्लिप्त बन करके या संत बनने का दिखावा करे कि हमको राशिफल से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। तो जो ग्रहों की पोजीशन है, इस पोजीशन में आपको धैर्य, साहस, आपको शांति और आपको समझदारी बना करके रखने की ज़रूरत है। हर व्यक्ति की परीक्षा होती है, हर व्यक्ति झूले में बैठा हुआ है। आज आप झूले में बैठे हुए हैं, कल कोई और बैठने वाला है, हर कोई बारी में लगा हुआ है, अर्थात हर व्यक्ति लाइन में लगा हुआ है। आज जिन व्यक्तियों को शनि की साढ़े साती है, थोड़े ही महीनों में 24 जनवरी 2020 को ठीक वृश्चिक राशि शनि की साढ़े साती से आउट हो जाएगी, अर्थात वो शनि की साढ़े साती से मुक्त हो जाएगी और एक नई राशि अर्थात कुंभ राशि शनि की साढ़े साती के प्रभाव में आ जाएगी। तो जो आज की तारीख में बहुत अच्छा टाइम पीरियड निकाल रहे हैं वो लोग कल समस्याओं में आने वाले हैं और इसी को समय चक्र बोलते हैं, इसी को काल चक्र बोलते हैं। तो हमेशा की तरह सबसे पहले हम बात करेंगे गेन की और वेल्थ की। जहां तक गेन की बात है तो फाइनेंस लॉर्ड बृहस्पति होता है, ठीक, और शनि आपकी कुंडली में धन और संपत्ति का मालिक है, जो अपने स्थान से अपोजिट बैठा है, अर्थात अपने भाव से नाश भाव में बैठे हुए हैं। तो साथ ही बृहस्पति लग्न का मालिक है, वो भी अपने से ट्वेल्थ हाउस में बैठे हुए हैं। ऐसी स्थिति में यह बोला जाएगा कि जो असंतुष्टि है वो असंतुष्टि बढ़ जाएगी, कॉन्फिडेंस आपका कम हो जाएगा, लेक ऑफ कॉन्फिडेंस के शिकार होंगे। आमदनी की जहां तक बात करेंगे तो शुक्र इस समय शत्रु राशि में स्थित है। शुक्र सूर्य के साथ में होने से 10 डिग्री के भीतर सूर्य के कोई भी ग्रह होगा वो अस्त हो जाएगा। अस्त होने का अर्थ है उसका महत्वहीन हो जाना, उसकी स्ट्रेंथ में, उसके प्रभाव में कमी हो जाना। आपके देश में जब तक सूर्य की ऊर्जा आपको दिख रही है, सूर्य की रोशनी दिख रही है, जब तक वो सूर्य आपके लिए योग्य है, आपके लिए काम का है। जब सूर्य अस्त हो जाएगा, आपको भी मालूम है किसी और कंट्री में सूर्य उदय हो जाएगा, लेकिन वो आपके लिए तो कुछ काम का नहीं, आपको तो अल्टरनेट फील्ड पे, अल्टरनेट थिंग्स पे जाना ही पड़ेगा। ठीक, मान लीजिए लाइट नहीं है तो गांव में लोग चिमनी लगाएंगे, लालटेन लगाएंगे, जो कुछ भी अल्टरनेट है उस पर जाएंगे यदि रोशनी का प्रबंध उनको करना है।
तो इनकम के मामले में आपको असंतुष्टि होगी और साथ ही साथ जो ही 9 सितंबर 2019 आप देखेंगे वहाँ से और ज़्यादा प्रतिकूलता आएगी, अर्थात आपका पैसा फंसेगा। आप जो भी काम करेंगे उसमें आपको बहुत ज़्यादा प्रयास करने पर ही सक्सेस मिलेगी, सफलता तो मिलेगी। जब हम कर्म करेंगे तो उसका फल तो मिलेगा, हो सकता है फल आधा अधूरा मिले। तो बहुत से समय में ऐसा होता है फल अनएक्सपेक्टेड मिलता है, जो हमने सोचा नहीं उससे ज़्यादा हमको गेन मिलता है। लेकिन कभी ऐसा समय भी आता है कि जो हम सोचते हैं उससे कम गेन होता है। तो ये भी तो एक प्रकार का नियम है, प्रकृति का नियम ही है कि जब बारिश बहुत ज़्यादा है तो पशु पक्षी भी एक जगह बैठ करके सिर्फ और सिर्फ वेट करते हैं, उसके बावजूद उसके बाद में उनको दाना पानी चुगने के लिए, घास चरने के लिए वो निकल सकते हैं, उसके पहले तो नहीं निकल सकते। तो ये नेचर ने एक विधान बतलाया है, नेचर ने विधान बनाया है कि हर राशि वालों के लिए कोई न कोई परिस्थिति प्रतिकूल भी होगी तो बहुत अनुकूल भी होगी। अनुकूल क्या होगी ये आपको इस राशिफल के एंड में जाते जाते पता चल जाएगा। तो इनकम के मामलों में आपने बहुत ज़्यादा केयरफुल रहना है, कोई भी ऐसा इन्वेस्टमेंट नहीं करना है जिसमें रिस्क हो। इस समय काल में अर्थात सितंबर माह में मैं आपको शेयर मार्केट के लिए, कमोडिटी मार्केट के लिए, स्पेकुलेशन के लिए कोई भी तरह का प्रावधान बताने का या कोई भी तरह की सलाह देने का काम नहीं कर रहा हूं। आपने रिस्क फैक्टर से बचना है, अर्थात आपने जोखिम से बचना है। जितना कुछ भी इन्वेस्टमेंट, यदि कोई भी प्रॉपर्टी बेचना है, खरीदने का निर्णय कर रहे हैं, तब भी मैं यही कहूँगा कि आप बहुत ज़्यादा लीगली जा कर के किसी वकील से मिल करके फिर ही आगे फैसला करें, क्योंकि यह समय आपके लिए विरोधी है, आपके लिए नेगेटिव है। इस समय जो भी काम करेंगे उसमें कोई ना कोई लूज पोल्स निकल जाएंगे। इसका अर्थ ये नहीं है कि हम काम करेंगे ही नहीं। सावधानी रख करके जितना कर सकते हैं, जितना नेगेटिविटी को कंट्रोल कर सकते हैं उतना तो करिए। संपत्ति की बात जहाँ तक है, संपत्ति का मालिक ही शनि है और शनि लग्न में है, शनि अपने से द्वादश भाव में है, चाहे लग्न में है। लग्न में कोई भी ग्रह को स्ट्रांग बोला जाता है, प्रबल बोला जाता है, नेगेटिव नहीं बोला जाता है, शत्रु क्षेत्री नहीं बोला जाता है। फिर भी जो ग्रह की स्ट्रेंथ कम है, जो ग्रह सिर्फ और सिर्फ इसलिए आया है कि आपको प्रताड़ित कर पाए, आपको परेशान कर पाए, आपकी क्षमताओं को जांच पाए, आप में कितनी स्ट्रेंथ है, कितना धैर्य है, आप कितना कुछ सहन कर सकते हैं, यही सब कुछ शनि की भाव है। शनि इसीलिए आपको शनि की साढ़े साती के प्रभाव में लाता है ताकि आप मैच्योर्ड हो पाएँ, ताकि आपकी स्किल सुधर पाए, ताकि आपका हुनर और ज़्यादा अच्छा हो जाए, आपकी काबिलियत बढ़ जाए। तो जहाँ तक संपत्ति की बात है, आपने अपने आप को बहुत कंट्रोल में रखना है। जहाँ तक हो सके ये टाइम पीरियड को अवॉइड कर दीजिए। ठीक, कम से कम ये बोल सकता हूँ कुछ समय आप रुक जाइए, जो ही सही समय आएगा मैं राशिफल में आपको इंगित कर दूंगा कि ये समय आपकी प्रॉपर्टी के लिए ठीक है। इस समय काल में जहाँ तक हो सके यदि प्रॉपर्टी के ऊपर कोई विवाद है, यदि यदि प्रॉपर्टी आपकी पेरेंटल प्रॉपर्टी है उस पर कोई विवाद है और बैठ करके बातचीत कर रहे हैं तो आपको सबसे एंड में बोलना है, आपने बीच में कूद करके अपनी बात नहीं रखनी है। लोग आपको उकसाएंगे कि आप क्या चाहते हो, लेकिन आपने शांत रह करके आपने सिर्फ दूसरों का विचार जानना है, उसके बाद में अपना विचार रखना है। ये ध्यान रखेंगे तो आप कम से कम जो कुछ भी नुकसान होने वाला है उससे बच पाएंगे। अब बात करते हैं परिवार के सुख की। सुख का स्वामी आपकी कुंडली में, अर्थात यह प्रोग्राम राशि पर आधारित है। मैं सब जो प्रोग्राम लग्न की बात कर रहा हूं उसका मतलब राशि लग्न है। फोर्थ हाउस पर बृहस्पति की दृष्टि है। बृहस्पति की दृष्टि होने का मतलब शुभता है, बृहस्पति की दृष्टि होने का मतलब इंप्रूवमेंट है। इसलिए मैं ये कहना चाहता हूं कि जो कुछ भी जो, जो घरेलू स्थितियां हैं वो फिर भी कंट्रोल में रहेगी। बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं बोल सकता, मिश्रित फल बोलूँगा, लेकिन उसके बावजूद भी मैं ये बोलूँगा कि घरेलू परिस्थितियाँ आपके अपने जो स्ट्रेंथ जो आपको मिल रहा है उससे ज़्यादा सही आपको घर में जाने से मिलेगा। एटलीस्ट आप जब घर से बाहर निकलेंगे तो तो सिर्फ और सिर्फ परेशानियां देखेंगे, लोगों का विरोध देखेंगे, फाइटिंग एटीट्यूड देखेंगे लोगों का, क्योंकि सब आपको घेरने का प्रयास करेंगे। शनि की साढ़े साती का सामान्य अर्थों में यदि एक लाइन में बोलें, हर काम में रुकावट, हर काम लंबा खिंच जाना, एक के बाद दूसरी, दूसरी के बाद में तीसरी, चेन ऑफ प्रॉब्लम, बिना किसी बात के दोषारोपण, झूठे दोषारोपण, ठीक, लेग पुलिंग, और आपका टारगेट बन जाना, आपको टारगेट बना देना और समहाउ लिटिगेशन में उलझना, अर्थात या तो आप पर, आप किसी पर कोर्ट का केस करेंगे या कोई आप पर कोर्ट केस करेगा। ऐसी ही स्थितियां शनि की साढ़े साती के संबंध में देखी जाती है। तो उसमें से कुछ न कुछ आपके साथ में भी हो रहा होगा, और यदि नहीं हो रहा है तो आप बहुत भाग्यशाली हैं, आप बहुत अच्छे हैं, आपके ऊपर अपने बुजुर्गों का, अपने पितरों का आशीर्वाद है कि आप इतने संकटकाल परिस्थिति में भी साफ बचे हुए हैं, और ये बहुत अच्छी बात है। तो जो घरेलू परिस्थितियां हैं उसके बारे में मैं आपको यही बोलूँगा कि मिला जुला असर रहेगा, क्योंकि मंगल की दृष्टि भी आपकी सुख भाव पर है, और आगे जब मंगल बढ़ जाएगा 24 सितंबर को, 24 सितंबर को जब बढ़ जाएगा तब उसकी सातवीं दृष्टि आपकी राशि पर होगी, आपके सुख भाव पर होगी। ऐसी स्थिति में जितना हो सके अपने ऊपर नियंत्रण करें। जहाँ तक बोलने का सवाल नहीं हो वहाँ पर नहीं बोलें, जहाँ अपना फील्ड नहीं हो वहाँ तो बिल्कुल ही नहीं बोलें। जो आपका क्षेत्र नहीं है वो क्षेत्र में टांग नहीं रखनी है। आपके घर के बुजुर्ग यदि बैठे हैं तो उनको ही फैसला करने दीजिए, उनको ही फाइट करने दीजिए, उनको ही डिस्कस करने दीजिए, क्योंकि आप डिस्कस में उलझ करके सिर्फ और सिर्फ इस समय को और ख़राब कर देंगे, आपके विरोधी और बढ़ जाएंगे। इसलिए जो भी घर में हैं उनसे सलाह मशवरा करके उनके ऊपर छोड़ दीजिए कि आप क्या चाहते हैं वो आप डिसाइड करिए, फिर मुझे बता दीजिए कि मुझे क्या करना है। उससे आपको ज़्यादा बेटरनेस मिलेगी, आपको कॉन्फिडेंस मिलेगा और लोग भी आपके सपोर्ट में आ जाएंगे, आपका परिवार ही आपके सपोर्ट में आ जाएगा। क्योंकि परिवार के विरोध में जाकर के यदि आप, आप अपनी इच्छा बतलाएंगे, अपना डिसीजन देंगे, वो आपके लिए हार्म हो जाएगा। और यदि आपके घर में बड़े बूढ़े नहीं हैं तो कोई बात नहीं, अपनी पत्नी से, अपने बच्चों से सलाह मशवरा कर लीजिए।
जब व्यक्ति का समय खराब होता है तो उसकी बुद्धि उसका साथ नहीं देती है, इसलिए अपनी बुद्धि के अलावा दूसरों की बुद्धि का सहारा भी ले लेना चाहिए और सहारा लेने में कोई नुकसान नहीं है। शिक्षा की बात करते हैं तो शिक्षा में ज़रूर स्थिति अच्छी मैं बोल सकता हूँ, क्योंकि आपकी राशि कुंडली में फिफ्थ हाउस का लॉर्ड भाग्य स्थान में है, एक त्रिकोण का अधिपति दूसरे त्रिकोण में है, इस चीज़ को राजयोग की संज्ञा दी जाती है। जब मंगल आगे भी बढ़ जाएगा उस स्थिति में भी आपकी राशि पर जरूर उसकी दृष्टि रहेगी, तो राशि से टेंथ मंगल अच्छा माना जाएगा, राशि से टेंथ सूर्य बढ़ जाएगा सत्रह अगस्त को, उसको अच्छा बोला जाएगा। तो सब मिला करके शिक्षा के क्षेत्र में जरूर आपका समय अच्छा है। जो कुछ भी इंजीनियरिंग के स्टूडेंट है, चाहे वो इंजीनियरिंग सिविल इंजीनियरिंग हो सकती है, चाहे वो चाहे वो कंप्यूटर इंजीनियरिंग हो सकती है या इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग हो सकती है, जो मंगल से रिलेटेड हैं या मंगल से रिलेटेड कोई भी कोर्स भी कर रहे हैं, चाहे एमटीए कर रहे हैं, मास्टर ऑफ टूरिज्म एडमिनिस्ट्रेशन, या कोई शेफ बनने की तैयारी कर रहा है, कोई कैटरिंग से रिलेटेड कोर्स कर रहा है, उसके लिए भी ये समय अच्छा है, सपोर्टिव है। लेकिन यदि कोई पर्सन शुक्र से रिलेटेड अर्थात कोई पर्सन कला से संबंधित, सॉफ्टवेयर से रिलेटेड, डांसिंग, एक्टिंग, कोई मीडिया क्षेत्र की पढ़ाई कर रहा है, मास कम्युनिकेशन की पढ़ाई कर रहा है, मास मीडिया से रिलेटेड पढ़ाई कर रहा है, तो उसको इस समय ज़्यादा टेंशन देखना पड़ेगा, ज़्यादा फ्रस्ट्रेशन झेलनी पड़ेगी और ज़्यादा उसको समस्याओं का सामना करना पड़ेगा। हो सकता है उसका मन ही उचाट जाए कि जो वो कोर्स कर रहा है उसमें उसको मज़ा नहीं आ रहा है, उसका इंटरेस्ट नहीं हो पा रहा है, ऐसी स्थिति हो सकती है। लेकिन ये स्थिति टेम्परेरी है, इसलिए टेम्परेरी जो समस्याएं उनके लिए परमानेंट कभी नहीं सोचना चाहिए, टेम्परेरी ही थॉट काम में लीजिए, क्योंकि कोई भी समस्या आपकी लाइफ में परमानेंट नहीं है। लोग हमेशा एक काम करते हैं कि जो समस्याएं टेम्परेरी है उससे परमानेंट दुश्मनी मोल ले लेते हैं, परमानेंट समस्याओं का उनको इलाज ढूंढ लेते हैं। ऐसा नहीं करना है। जो समस्याएं ही टेम्परेरी है, क्योंकि ये जो राशिफल है मासिक राशिफल है, मैं कोई आपको अगले दस साल की बातें नहीं बोल रहा हूँ, आपकी जन्म कुंडली मेरे सामने नहीं है। जो राशि कुंडली है और एक राशि के, आप मान लीजिए इंडिया में ही करोड़ों लोग हैं, लगभग दस से ग्यारह करोड़ के बीच में इंडिया में ही एक राशि के हैं, उसमें हर वर्ग के लोग होंगे। कोई नौकरी पैसा भी होगा तो कोई बिजनेसमैन भी होगा, कोई छोटा बच्चा होगा तो कोई वृद्ध भी हो सकता है। तो हर किसी के लिए एक जैसा राशिफल हंड्रेड परसेंट मैं आपके बारे में ही बात कर रहा हूँ ऐसा नहीं है। हो सकता है कुछ बातें आप पर घटित हो, हो, हो सकता है कुछ नहीं हो, इसलिए राशिफल को उस संदर्भ में ही देखें। तो जहाँ तक शिक्षा की बात है, ठीक है, आपने समझ लिया होगा। अब बात करते हैं रोग की, शत्रुओं की। तो रोग का स्वामी, शत्रुओं का स्वामी शुक्र है, जो कि अगली 9 सितंबर को अपनी नेगेटिव राशि में होने जा रहा है, अर्थात अपनी नीच राशि में प्रवेश कर जाएगा। उस स्थिति में आपने अपने हेल्थ पर ज़्यादा कंसंट्रेट करना है, ज़्यादा ध्यान रखना है। हालांकि बृहस्पति की दृष्टि है, ठीक, बृहस्पति की सातवीं दृष्टि आपकी कुंडली में रोग स्थान पर है, उसके बावजूद भी मैं ये कहना चाहता हूँ कि जो धनु राशि है उसके लिए शुक्र शत्रु है। देवताओं को बृहस्पति जो है वो आपकी राशि का स्वामी है और शुक्र असुर गुरु है, इसलिए उसका शत्रु है। ऐसी स्थिति में जो कुछ भी ठीक हेल्थ में प्रॉब्लम अर्थात एक्ने से रिलेटेड प्रॉब्लम आ सकती है, पिंपल से रिलेटेड प्रॉब्लम आ सकती है, चेहरे पर झाइयाँ आ सकती है, पिगमेंटेशन से संबंधित प्रॉब्लम हो सकती है, आपकी खूबसूरती, आपकी स्मार्टनेस, आपकी ब्यूटी में कमी आ सकती है, वो डाउनफॉल पे आ सकती है। उस चीज़ को आपने ध्यान रखना है। और साथ ही साथ जो फीमेल जातक हैं उनको अपने स्वास्थ्य पर ज़्यादा ख्याल रखना है। गायनिक प्रॉब्लम से आपको बचन आपको बचाव रखना है, अर्थात जो समस्याएं आपको आ सकती है वो गायनिक प्रॉब्लम से रिलेटेड आ सकती है और साथ में यूट्रस से रिलेटेड प्रॉब्लम हो सकती है, उसको आपने ध्यान रखना है, उसको आपने केयर करना है। छोटी सी प्रॉब्लम भी हो तो उसको आपने नेग्लेक्ट नहीं करना है कि कोई बात नहीं, होता रहता है। इस चीज़ को आप अवॉइड नहीं करें, उसको सीरियसली मैटर में लें और उसके लिए जहाँ तक हो सके अच्छे डॉक्टर से सलाह लें। शुक्र के लिए जो भी शुक्र के उपाय करेंगे वो आपके लिए हमेशा बेटर रहेंगे। अर्थात शुक्र का अर्थ यहाँ पर है कि हर शुक्रवार की शाम को सफ़ेद मीठी चीज़ों का दान करना वो आपके लिए उपयुक्त रहेगा। ठीक, हर शुक्रवार को यदि हो सके तो लक्ष्मी की पूजा करके सफ़ेद पुष्प चढ़ाइए और यदि शुक्रवार का व्रत कर सकते हैं तो आपके लिए और अच्छा है। ठीक, यदि कोई करना चाहता है तो। आइए अब बात करते हैं दाम्पत्य सुख की। तो दाम्पत्य सुख का मालिक बुध है, जो कि अगले कुछ दिनों में ही अर्थात 10 सितंबर को उच्च राशि का हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर राहु विराजमान है, सेवंथ हाउस में राहु विराजमान है। सेवंथ हाउस का अर्थ यहाँ पर दाम्पत्य सुख से है, गृहस्थ सुख से है, एक दूसरे के मनोभावों को समझने से रिलेटेड है। राहु जहाँ पर रहेगा तो वहाँ पर सोच विचार ज़्यादा हो जाएगा, थिंकिंग ज़्यादा हो जाएगी और राहु को भी शनिवत फल देने के लिए जाना जाता है। तो शनि आपकी कुंडली में शनि की साढ़े साती आपको चल रही है, उसकी सीधी दृष्टि सातवीं दृष्टि सेवंथ हाउस पर भी है, राहु पर भी है। और राहु एक प्रकार से चुगली करने का काम करता है, राहु चिकोटी काटने का काम करता है। ऐसा कोई सेंटेंस बोल देंगे, आपका जीवन साथी ऐसा सेंटेंस बोल देगा कि आपका पूरा मूड ही चौपट हो जाएगा या आप सोचने पर मजबूर हो जाएंगे कि ऐसा कुछ हो गया कि ऐसा मुझे सुनने को मिला। राहु उस बारे में प्रसिद्ध है। अर्थात आपको कंफ्यूज करने में, आपको इल्यूजन में लाने में, आपको अस्थिर बनाने में ये सेवंथ स्थान में बैठा हुआ राहु जरूर अपना काम करेगा। तो आपने इस स्थितियों में संभल करके रहना है, अपने आप को नियंत्रित करना है, इमीडिएट रिएक्ट नहीं करना। कोई भी बातचीत हो जाती है तो उसका मंतव्य कुछ और भी हो सकता है। ठीक, बहुत बार हम जो नहीं बोलना चाहिए वो बोल जाते हैं, या कई बार हमको एक अप्रोप्रिएट शब्द नहीं मिलते इसलिए हम वो चीज़ दूसरे शब्दों में कह लेते हैं जिसका अर्थ का अनर्थ हो सकता है। इसलिए आप अपने ऊपर थोड़ा नियंत्रण रख करके उन शब्दों को जानने का प्रयास करें या बातचीत कर लें कि इसका मतलब क्या था।
एक सेकंड में लड़ाई झगड़ा तो आप बहुत क्षणिक जो समय होता है उसमें कर सकते हैं, लेकिन उसको समेटने में बहुत टाइम लग जाता है। एक बार लड़ाई झगड़ा होने के बाद में जब एक बार गांठ लग जाती है तो वो वैसी डोर वापस कभी नहीं बन पाती है। इसलिए ध्यान रखिए, क्योंकि जो गृहस्थ सुख है या दाम्पत्य सुख है या आपका जीवन साथी के जो संबंध है वो बहुत नाजुक है। उसमें शब्दों का बहुत अच्छे ढंग से चयन करना जरूरी है, उनके मनोभावों को ध्यान रखना बहुत ज़्यादा जरूरी है। आइए अब बात करते हैं कैरियर की। तो आपकी राशि कुंडली में कैरियर का स्वामी बुध है, जो कि इस समय भाग्य स्थान में विचरण कर रहे हैं। एक केंद्र का अधिपति भाग्य स्थान में है, सूर्य के साथ में। इस सिचुएशन को सूर्य के साथ में होने से बुधादित्य योग बोला जाता है। बुध और शुक्र साथ में इस स्थिति को भी महाभाग्य या महालक्ष्मी योग बोला जाता है। बुध और शुक्र जब भी साथ में होंगे और नाइन्थ हाउस में होंगे और नाइन्थ हाउस और टेंथ हाउस का यदि संबंध हो जाए, बुध और शुक्र साथ में बैठ जाएं या सेकंड हाउस में बुध और शुक्र साथ में बैठ जाएं, तो उस व्यक्ति को ज्योतिष का या स्पिरिचुअल साइंस का ज्ञान जरूर होता है। जो जो भी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर्स होंगे उन सब की कुंडली उठा करके देख लीजिए, बुध और शुक्र का दृष्टि संबंध या बुध और शुक्र साथ में जरूर होंगे। तो आपकी राशि कुंडली में भी ये सिचुएशन अभी है, अभी चल रही है, तो आपको भी ऐसी कुछ अनुभूतियां हो सकती है, ज्ञान हो सकता है, कुछ पुस्तकें, कुछ लोग मिल सकते हैं जिनसे चर्चाओं में आपको इस ज्ञान की वृद्धि हो सकती है, आपका इंटरेस्ट डेवलप हो सकता है। तो बुध और शुक्र जब भी साथ में होंगे, व्यक्ति बहुत ज़्यादा लॉजिकल हो जाता है, बहुत ज़्यादा क्यूरियोसिटी वाला, बहुत ज़्यादा जिज्ञासु प्रवृत्ति का हो जाता है। हर काम के पीछे, हर बात के पीछे वो कोई ना कोई कारण ढूंढता है और कारण समझ में आएगा तभी ही बात मानेगा। तो यहाँ पर कर्म की जो स्थिति है इस समय वो ज़्यादा बेटर है। आपको काम ज़्यादा करना पड़ेगा, ज़्यादा क्षेत्रों में करना पड़ेगा, अपने आप को फैलाना पड़ेगा, क्योंकि बुध इस समय आने वाले 10 सितंबर को उच्च राशि के होने जा रहे हैं, जो आपके लिए और ज़्यादा बेटर है। और जो लोग जो लोग टेलीकॉम सेक्टर में हैं, जो लोग संचार माध्यम से, जो लोग अखबार के पत्रकार हैं या कोई मैगजीन चलाते हैं या कोई राइटर है, पुस्तक लिखते हैं, या कोई कॉलेज में लेक्चरर हैं जो कि लोगों को ज्ञान देने का, लोगों को पढ़ाने का, ट्रेनिंग देने का काम करते हैं, ये समय उन लोगों के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है। आपकी स्किल्स में सुधार हो जाएगा, आपकी काबिलियत में इंप्रूवमेंट आ जाएगा, उस काबिलियत से आप कमा पाएंगे, आप नाम और शोहरत भी कमा पाएंगे, क्योंकि सब कमाई सिर्फ और रुपए पैसे से नहीं हो सकती है, नाम और शोहरत भी कमाया जाता है, पुण्य भी कमाया जाता है, लोग, लोग जो विश्वास करते हैं आप पर वो भी आपका गेन है। तो जो स्थिति कर्म की स्थिति है वो इस माह में आपके लिए बेटर है। और जो नौकरी पैसा है उन लोगों के लिए भी समय ये अच्छा है अपनी काबिलियत दिखाने का, अपने आप को अगली सीढ़ी पर ले जाने का। जो जो भी मैंने आपको संबंध बतलाए हैं बुध के, उनसे रिलेटेड यदि काम करने वाले लोग भी हैं तो भी उनको इस समय अपने दिमाग का लोहा दूसरों पर मनवा सकते हैं, अर्थात आप अपनी काबिलियत प्रूव कर सकते हैं कि आप किस चीज़ के काबिल हैं, किस पोस्ट के काबिल हैं, किस सैलरी के काबिल हैं।
अब बात करते हैं एंड में यात्राओं की। तो यात्रा स्थान में बृहस्पति है, बृहस्पति चाहे मित्र राशि का है लेकिन एट्थ हाउस को देखता भी है और सिक्स्थ हाउस को देखता भी है, फोर्थ हाउस को देखता है, इसलिए उन भावों को तो नियंत्रण कर रहा है। सिक्स्थ और एट्थ में बैठ करके ट्वेल्थ हाउस में बैठा हुआ बृहस्पति आपको एब्रॉड से रिलेटेड यदि कोई यात्रा है वो करने का मौका देगा, धार्मिक यात्राएं करने का मौका देगा और साथ ही साथ आप कोई ज्ञान के लिए कोई सेमिनार में जाना चाहते हैं, कोई इंटरव्यू के लिए जाना चाहते हैं, कोई ट्रेनिंग के लिए जाना चाहते हैं, वो मौका भी दे सकता है। अर्थात बृहस्पति ट्वेल्थ हाउस में होकर के जो भी यात्राएं करेंगे वो यात्राएं लंबी होगी, वो यात्राएं कोई उनको उद्देश्य के लिए होगी, वो उद्देश्य पूर्ण हो सकता है। चाहे शनि की साढ़े साती चल रही, चाहे बृहस्पति ट्वेल्थ हाउस में एक्सपेंसेस ज़्यादा हो सकता है, खर्चा ज़्यादा हो सकता है, उसके बावजूद भी आपकी यात्राएं सक्सेसफुल रहेंगी। आप जो चाहते हैं वो आपको सुख सुविधा के साथ में वो उपलब्धि भी हासिल होगी। ये कहने का मेरा उद्देश्य है। अब बात करते हैं उपायों की। तो सबसे पहले जो उपाय जरूरी हैं वो शनि से संबंधित उपाय हैं। अर्थात अपने दैनिक जीवन में शनि से संबंधित कोई भी स्तोत्र का रोजाना आप पाठ करें। हर शनिवार को ब्लैक थिंग्स का दान करें, काले कपड़ों, काले रंग की चीज़ों का दान करें, चाहे वो काला कपड़ा हो, काला जूता हो, काली उड़द की दाल हो, काले तिल हो, तिल का तेल हो, बैंगन की सब्जी हो या काले चने की सब्जी हो, कोई न कोई ऐसा दान जो खाने पीने की चीज़ें हो वो ज़्यादा उपयुक्त रहता है, ज़्यादा सही रहता है। सेकंड, जब आप उपाय करेंगे वो उपाय बृहस्पति के करेंगे, क्योंकि बृहस्पति आपकी राशि का अधिपति है। तो बृहस्पति के लिए विष्णु की पूजा उपासना करनी है। ओम नमो भगवते वासुदेवाय, हर राशि के लिए यह मंत्र सर्वश्रेष्ठ है। सब बारह अक्षर का मंत्र है, बारह ही राशियां हैं, हर राशि के लिए मंत्र सटीक फल देता है। जो विष्णु है जगत के पालन करता है, जब उनको आप याद करेंगे, उनकी आप भक्ति करेंगे, उनकी उपासना करेंगे, तो वो आपका पालन क्यों नहीं करेंगे? और जब उनका पालन होगा या वो प्रसन्न रहेंगे तो उनकी पत्नी लक्ष्मी का भी आपको साथ मिलेगा, उनका आशीर्वाद भी आपको प्राप्त होगा। तो आपको तो सिर्फ और सिर्फ स्पिरिचुअली नहीं, आपको मेंटली भी और आपको फाइनेंशियली भी सपोर्ट मिलेगा, आपको साथ मिलेगा, सहयोग मिलेगा। तो बृहस्पति के लिए बृहस्पतिवार का व्रत किया जा सकता है। बृहस्पति के लिए दशावतार विष्णु कवच आप धारण कर सकते हैं। बृहस्पति के लिए बृहस्पति पिरामिड आप जहाँ सोते हैं वहाँ साइड टेबल पर रख सकते हैं। बृहस्पति के लिए गुरु यंत्र और साथ में या तो पुखराज जड़वाएं या सुनहला जड़वाएं, साथ में आपकी राशि का पंद्रह का यंत्र ये लगवा करके जड़वा करके एक लॉकेट बना दीजिए, वो हमेशा पहने रहें। जिन लोगों को हेल्थ में प्रॉब्लम रहेगी उन लोगों को शुक्र से संबंधित पूजा उपासना करनी है, वो उपाय करने हैं, वो मैंने आपको बीच में बतलाए हैं।
आपको ये प्रोग्राम कैसा लगा, आप किस विषय पर एपिसोड चाहते हैं, आप क्या सुधार चाहते हैं, ये ज़रूर बतलाने का प्रयास करें, क्योंकि आपके बताने से ही हम और सुधार कर पाएंगे। हम आपकी जो कसौटी है उस पर खरा उतरने के लिए जितना प्रयास होगा हर संभव प्रयास करेंगे। स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें, अपना, अपने बच्चों का और घर के बड़े बुजुर्गों का खास ख्याल रखें, बहुत बहुत ख्याल रखें। नमस्कार।